भाई स्वागत है आपका अपने YouTube channel RSL Eduline में। यह है पर्यावरण अध्ययन का वीडियो है, इसमें हम अति महत्वपूर्ण प्रश्न देखेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। थर्टी वन, अगर किसी के भोजन में कार्बोहाइड्रेट और वसा की अधिकता होगी होगी तो उसको हो सकता है A beriberi, B rickets, C मोटापा और डी रतौंधी। करेक्ट आंसर इज सी मोटापा। थर्टी टू, जल घुलनशील विटामिन है ए, बी और सी, बी, ए और डी, सी, के और बी, डी, ई, ई और के। Correct answer is A, B और सी, जो जल में घुलनशील है। थर्टी थ्री, रोनाल्ड रॉस ने खोज की थी ए चेचक की, बी तपेदिक की, सी मलेरिया की और डी स्कर्वी की। Correct answer is C malaria की। थर्टी फोर, किसी व्यक्ति के मसूड़ों से खून आता है, उसके मांसपेशियां और जोड़ों में भी दर्द रहता है, उसको डॉक्टर रसीले खट्टे फल, अमरूद, आंवला आदि खाने की सलाह देता है। यह व्यक्ति किस बीमारी से ग्रसित है? ए रतौंधी, बी बेरीबेरी, सी क्वासी क्वाशियोरकोर और D scurvy. Correct answer is scurvy, D scurvy, क्योंकि स्कर्वी जो है विटामिन सी की कमी से होता है। थर्टी फाइव, हमारे शरीर के द्वारा किन विटामिन का संश्लेषण होता है? ए, डी और के, बी, ए और सी, सी, बी और सी, डी इनमें से कोई नहीं। Correct answer is A, D और के। थर्टी सिक्स, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। फर्स्ट, रिकेट्स बच्चों में होता है। सेकेंड, विटामिन के की कमी से रक्त का थक्का नहीं जमता है। थर्ड, पीलिया, पोलियो, आंत ज्वर मक्खियों से फैलते हैं। और फोर्थ, दूध, अंडा, मछली, पपीता, आंवला आदि में से हमें विटामिन ए मिलता है। उपरोक्त कथनों में से कौन सा सत्य है? A first second third, B second third fourth, C first second fourth, D first second third fourth. Correct answer is C first second fourth, है ना। फर्स्ट, रिकेट्स बच्चों में होता है, सही है। उसके बाद सेकंड, विटामिन के की कमी से रक्त का थक्का नहीं जमता है, ये भी सही है। थर्ड, पील, पीलिया, पोलियो, आंत ज्वर मक्खियों से फैलता है, ये गलत है। और फोर्थ, दूध, अंडा, मछली, पपीता, आंवला आदि से हमें विटामिन ए मिलता है, इसलिए करेक्ट आंसर सी है। अब आता है थर्टी सेवन, मनुष्य के रक्त में समान हीमोग्लोबिन की मात्रा होती है। ए दस से बारह, बी बारह से पंद्रह, सी आठ से बारह और डी पंद्रह से बीस। करेक्ट आंसर इज बी बारह से पंद्रह G M del. Thanks for watching this video.